नमस्कार शिक्षार्थियों, आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर Ghanshyam Joshi, लोक प्रशासन विभाग सहायक अध्यापक, और आज हम लोक प्रशासन विषय पर बात करेंगे। और लोक प्रशासन विषय पर बात करने से पहले हम ये जानें कि लोक प्रशासन विषय और उसके अंतर्गत हम क्या-क्या पाठ्यक्रम या क्या-क्या पेपर आपको पढ़ाते हैं या क्या-क्या उसके अंतर्गत आते हैं। यहाँ पर उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में लोक प्रशासन विषय जो है वो स्नातक स्तर पर और परास्नातक स्तर पर चल रहा है कार्यक्रम। ये स्नातक स्तर पर हम इसमें हर वर्ष में दो पेपर रखते हैं, तो कुल जो आपके जो तीन तीन वर्षीय कार्यक्रम है उसमें हम आपको छः प्रश्न पत्र या छः पाठ्यक्रम पढ़ाते हैं। और इसी तरह से हम परास्नातक स्तर पर आपको दो वर्ष में नौ प्रश्न पत्र पढ़ाते हैं, जिसमें चार प्रश्न पत्र आप परास्नातक प्रथम वर्ष में पढ़ते हैं और पांच पेपर आप परास्नातक द्वितीय वर्ष में पढ़ते हैं। तो पहले हम बात करते हैं स्नातक स्तर पर जो हम आपको दो प्रश्न पत्र इसमें पढ़ाते हैं। इसमें हम पहला जो प्रश्न पत्र है हमारा वो है लोक प्रशासन के सिद्धांत और दूसरा है भारत में लोक प्रशासन। जहाँ तक लोक लोक प्रशासन के सिद्धांत की यदि हम बात करें तो जितनी भी प्रशासन में जितने भी सैद्धांतिक पक्ष हैं उसमें इस पाठ्यक्रम में, इस कार्यक्रम में हमने उसको शामिल करने का प्रयास किया है। और जो दूसरा प्रश्न पत्र है भारत में लोक प्रशासन, इसमें हम भारत के परिप्रेक्ष्य में प्रशासन है, चाहे वो केंद्र स्तर का प्रशासन हो, चाहे वो राज्य स्तर का प्रशासन हो, चाहे वो स्थानीय स्तर का प्रशासन हो, इसको हम इसमें हमने इस मतलब इस प्रश्न पत्र में हमने इस तरह के इसमें पाठ्यक्रम को शामिल किया है। यदि हम स्नातक द्वितीय वर्ष की बात करते हैं तो द्वितीय वर्ष में आपको हम एक तो सामाजिक कल्याण प्रशासन पढ़ाते हैं, दूसरा हम आपको प्रबंध के सिद्धांत पढ़ाते हैं। प्रबंध के सिद्धांत की यदि मैं बात करूं, ये प्रश्न पत्र थोड़ा सा लोक प्रशासन में यदि समाज विज्ञान विज्ञान की हम बात करें तो थोड़ा एक नया है, थोड़ा तकनीकी तौर पर थोड़ा सा उत्कृष्ट है। उत्कृष्ट इस मतलब में है कि प्रबंध को जो हम अक्सर जोड़ते हैं वो हम मैनेजमेंट के साथ जोड़ते हैं कि मैनेजमेंट जैसा कोई विषय होगा, लेकिन जब हम प्रशासन की बात करते हैं तो प्रशासन में भी प्रबंधन कहीं ना कहीं शामिल होता है। प्रशासन में प्रबंधन इसलिए शामिल होता है कि किसी भी प्रशासन को चलाने के लिए एक संगठन की आवश्यकता होती है। उस संगठन में कुछ नियम कानून होते हैं उस संगठन के, और वो संगठन जो काम करता है वो किसी न किसी प्रबंध के तरीके से कार्य करता है। इसलिए प्रशासन में भी प्रबंधन अपने आप में जुड़ा हुआ है। और इसके अतिरिक्त हम जो दूसरा प्रश्न पत्र इसमें हम पढ़ते हैं वो है सामाजिक कल्याण प्रशासन। सामाजिक कल्याण प्रशासन की बात करें तो सामाजिक कल्याण प्रशासन आखिर ये आया कहाँ से? सामाजिक कल्याण प्रशासन, सामाजिक कल्याण प्रशासन आने के पीछे कारण यह है कि जब हम प्रशासन की बात करते हैं तो प्रशासन तो हर तरीके के शासन व्यवस्थाओं में होता है, लेकिन जहाँ पर समाज कल्याण की बात होती है वो लोक प्रशासन में ही संभव है। लोक प्रशासन का मतलब लोक मतलब जनता, जनता यानी कि आप लोग, यानी कि जनता का जिसे हम प्रशासन कहते हैं उसे हम लोक प्रशासन कहते हैं। और उसमें प्रशासन जो है जनता के हितों के लिए कार्य करता है। जितनी भी नीतियाँ बनती हैं वो जनता के हितों के लिए बनती हैं और जो भी प्रशासन काम करता है वो जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए ही कार्य करता है। इसलिए उसमें सामाजिक कल्याण प्रशासन को हम ऐसा भी कह सकते हैं कि जो सरकारों की, लोकतंत्रात्मक सरकारों की जो परिकल्पना है, परिकल्पना ये है कि रामराज्य की परिकल्पना या वेलफेयर स्टेट की जिसे हम कहते हैं, कल्याणकारी राज्य की जो हम कल्पना करते हैं, वो कल्याणकारी राज्य के अंदर जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सब हम सामाजिक कल्याण प्रशासन के अंतर्गत पढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न पत्र यदि हम इसमें बात करें तो तीसरा प्रश्न पत्र इसमें एक तो लोकनीति है, पब्लिक पॉलिसी, और पब्लिक पॉलिसी अगर देखा जाए तो प्रशासन के क्षेत्र में एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र है। इसमें जो जितने भी प्रशासन के लेवल पर, प्रशासन नहीं शासन के लेवल पर, शासन के लेवल पर जितनी भी नीतियाँ बनाई जाती हैं, जो नीतियों का निर्माण होता है, नीतियों का जो निर्माण की जो प्रक्रिया होती है, हम वो लोकनीति के अंतर्गत पढ़ते हैं। और नीतियों का जो क्रियान्वयन का विषय है वो प्रशासन का विषय है। इसमें दो चीज़ें आप ध्यान रखिए कि जब हम लोक प्रशासन या प्रशासन पढ़ते हैं तो प्रशासन में दो चीज़ें हैं, एक तो नीति निर्माण है और दूसरा नीति क्रियान्वयन है। नीति निर्माण का द्वारा का जो काम है वो संसद के द्वारा जो चुनी हुई सरकार होती है उनका काम होता है, और सरकार अपनी नीतियों को अपने द्वारा किए गए जो वादे हैं सरकार के, जिन्हें वो कहती है कि मैं समाज कल्याण के लिए हम काम कर रहे हैं या पब्लिक पॉलिसी के लिए हम काम कर रहे हैं, उनके क्रियान्वयन के लिए उसने अपने साथ प्रशासन रखा हुआ है। तो प्रशासन का मेन काम नीतियों के क्रियान्वयन में है। लेकिन आज के परिप्रेक्ष्य में यदि हम वर्तमान में बात करें, थोड़ा सा मैं आपको आगे लेके जा रहा हूँ, कहीं ना कहीं आज प्रशासन नीति निर्माण की ही प्रक्रिया में भी शामिल है। उसके पीछे कारण ये है कि प्रशासन जो है वो विशेषज्ञों की श्रेणी में आता है, क्योंकि वो तकनीकी तौर पर अपने अपने क्षेत्र के विशेषज्ञ होते हैं। लेकिन जो शासन है जहाँ नीति का निर्माण होता है वो अपने, वो एक तकनीकी तौर पर या वो अपने प्रशासन, वो अपने क्षेत्र के विशेषज्ञ नहीं होते हैं, क्योंकि वो राजनेता, मंत्री ये सब आदि होते हैं जिनके अंदर मंत्रालय होते हैं और मंत्रालयों के अंतर्गत से ही इस जितनी भी नीतियाँ होती हैं उनके निर्माण की प्रक्रिया चलती है, जो संसद के द्वारा पारित, संसद में जो पारित होते हैं प्रस्ताव, उनसे वो आगे बढ़ती है। और तीसरा, इसी तृतीय वर्ष में हम जो दूसरा प्रश्न पत्र हम आपको पढ़ाते हैं वो है आपका प्रशासनिक चिंतक। और राजनीति विज्ञान के जो छात्र रहे उनको पता होगा कि जितना हम राजनीति में राजनीति चिंतक पढ़ते हैं, जो राजनीति के उसमें राजनीति में क्या उठापटक है या राजनीति कैसे आगे बढ़ी है या राजनीति अच्छी हो रही है या बुरी हो रही है, राजनीति प्रक्रिया जो चल रही है उस पर जो चिंतक होता है वो उस चीज़ से प्रभावित होकर उस पर विचार करता है। इसीलिए इसी में ही क्रम में राजनीतिक चिंतक की जगह प्रशासनिक चिंतक भी शामिल हैं। तो प्रशासनिक चिंतक में हम ये पढ़ते हैं कि प्रशासन के लेकर लोगों की क्या अपनी थ्योरीज हैं, क्या अपने आइडियाज़ हैं, लोगों ने प्रशासन के बारे में, उसकी अच्छाई के बारे में, उसको आगे बढ़ाने के बारे में, उसके सुधार के बारे में लोगों ने क्या कहा है और क्या उसमें आगे होना चाहिए, ये सब चिंतन का, चिंतक जो होते हैं उनका काम होता है। कहते हैं कि हमने अपने समय में पढ़ा था कि जो परिस्थितियाँ जो है वो चिंतकों को जन्म देती हैं, क्योंकि जिस तरह की परिस्थितियाँ समाज में, राजनीति में, किसी भी क्षेत्र में जो भी परिस्थितियाँ होती हैं, वो कुछ लोगों को उस घटना के बारे में सोचने के लिए मजबूर करते हैं। हर कोई चिंतक नहीं बनता है, चिंतक कुछ ही लोग होते हैं जिनको किसी भी विषय पर सोचने की या उसमें वो जाने की, क्योंकि हम कहते हैं कि किसी भी घटना को देखने का हर एक का अपना एक नज़रिया होता है, अपना एक चश्मा होता है। कोई किसी को रोड एक्सीडेंट में ये दिखता है कि भाई ये तो रोज़ का काम है, ये तो होते रहता है, कोई उससे बच के निकल जाता है। कुछ होते हैं जो देखते हैं भाई आखिर ये घटना क्यों हुई और ये घटना किस लिए हुई, और कुछ ऐसे होते हैं कि आखिर ये जो घटनाएँ हो रही हैं इसके पीछे कारण क्या है। जब हम किसी घटना के पीछे कारणों की खोज करते हैं और उन खोजों के साथ हम लाते हैं कि अगर ऐसा होता तो ये अच्छा होता, अगर ऐसा नहीं होता तो ये व्यवस्था और बेहतर होती, ये चीज़ और व्यवस्था बेहतर होती। ये सब चिंतकों का काम है। इसलिए जिस तरह राजनीतिक चिंतक हुए हैं राजनीति में सुधार या राजनीति की विसंगतियों को दूर करने के लिए, उनके बारे में सोचने के लिए, क्योंकि हर कोई समय में हर तरह के चिंतक पैदा हुए हैं। अगर आप राजशाही में देखें, चाहे आप यूरोपीय कंट्रियों में देखें, भारतीय संदर्भ में देखें कि शासन व्यवस्थाओं का जो रूप रहा है, शासन व्यवस्थाओं की जो व्यवस्था रही है या शासक जिस तरह से कार्य करता है, उस पर किसी न किसी को जब कोई ये करता है कि ये सही नहीं हो रहा, ये समाज के हित में नहीं है या ये देश के हित में नहीं है या देश की सीमाओं के, देश की सुरक्षा के हित में नहीं है, तो तब व्यक्ति चिंतन की श्रेणी में आता है। इसीलिए जब हम राजनीतिक चिंतन की बात करते हैं, उसी तरह हमारा प्रशासनिक चिंतन भी इसमें शामिल होता है। चिंतन, अगर हम प्रशासनिक चिंतन पढ़ेंगे आप, तो चिंतन में आपको ज़्यादातर हम अपने जो सिलेबस है उसमें हम एक तो मनु पढ़ाते हैं और दूसरा कौटिल्य पढ़ाते हैं, क्योंकि कौटिल्य ने प्रशासन के बारे में और राजनीति के बारे में काफ़ी कुछ कहा है और कौटिल्य का सप्तांक सिद्धांत और कौटिल्य की रा, राजा के कर्तव्यों के बारे में और जनता के कर्तव्यों के बारे में उसने अपने अर्थशास्त्र में काफ़ी कुछ कहा है। और इसके अलावा इसके अंतर्गत हम जो पाश्चात्य चिंतक हैं प्रशासन के क्षेत्र में, उनका हम इसमें अध्ययन करते हैं, उनके बारे में हम इसमें जानकारी देते हैं। इसी प्रकार यदि मैं परास्नातक स्तर की बात करूं तो प्रथम वर्ष में आप चार प्रश्न पत्र पढ़ते हैं। इसमें पहला आपका लोक प्रशासन के सिद्धांत है, जिसकी चर्चा आपने जो मैं स्नातक स्तर वाले के अंदर, दूसरा भारत में लोक प्रशासन है, तीसरा इसमें तुलनात्मक लोक प्रशासन है, चौथा इसमें भारत में स्थानीय स्वशासन करके। तो पहले जो दो के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं कि जो सिद्धांत वाला पेपर है, इसमें हम प्रशासन से जुड़े सिद्धांतों को, थ्योरीज को हम पढ़ाते हैं, और दूसरे में हम भारत के संदर्भ में, भारतीय प्रशासन के संदर्भ में आपको पढ़ाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि प्रशासन जब काम करता है या शासन जो है वो आप एक केंद्रीय व्यवस्था में ना कर विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया में है। तो भारतीय परिप्रेक्ष्य में जो शासन है वो विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया में है, जिसमें हम एक केंद्रीय शासन या केंद्रीय मंत्रालय से लेकर स्थानीय स्तर पर, ग्राम स्तर की जो शासन व्यवस्था उसके बारे में हम इसमें पढ़ते हैं। तो अगर हम बात करें तुलनात्मक लोक प्रशासन की, तुलनात्मक लोक प्रशासन में ऐसा है कि हम तुलनात्मक अध्ययन करते हैं कि एक देश का दूसरे देश में प्रशासन की क्या व्यवस्था, क्योंकि प्रशासन भी जो है अलग अलग विभागों के द्वारा काम करता है, तो कहाँ क्या बेहतर है। जैसे वुड्रो विल्सन जो उसके चिंतक जो उसके फादर माने जाते हैं लोक प्रशासन के फादर कहा जाता है लोक प्रशासन का, तो उन्होंने भी इस बात की बड़ी महत्ता दी कि हम अमेरिका में भी, जब अमेरिका अपने उस, उस दौर में था, वहाँ भी लोकतंत्र का दौर था, लेकिन उन्होंने बाहर के देशों से प्रशासन के संबंध में सीखने की प्रक्रिया को चुना। उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि जो बाहर के प्रशासन में है उसे भी हम ले सकते हैं, लेकिन हम उसको उस तरह से लागू नहीं करेंगे जैसे दूसरे देशों में। वहाँ के प्रशासन से हम लेंगे, वहाँ के प्रशासन की अच्छाइयों को हम लेंगे, लेकिन हम उसको अपने यहाँ की परिस्थितियों के अनुसार उसको ढालेंगे। मतलब हम वो प्रशासन की जो अच्छाई है वो हमारे शासन व्यवस्था में कैसे फिट हो सकती हैं उसके लिए हम काम करेंगे। तो तुलनात्मक लोक प्रशासन में भी पढ़ते हैं। और जहाँ तक भारत में स्थानीय स्वशासन की बात है, भारत में स्थानीय स्वशासन में अब हम आपको भारतीय प्रशासन, केंद्र स्तर, राज्य स्तर, इसका स्थानीय स्तर, जिसमें हम जिला प्रशासन पढ़ते हैं, पंचायतों के बारे में पढ़ते हैं, ये सब हम स्थानीय प्रशासन में पढ़ते हैं। प्रशासन या लोक प्रशासन विषय की जब हम बात करते हैं तो उसके बाद हम इसमें आपका विकास प्रशासन है, कार्मिक प्रशासन है, वित्तीय प्रशासन है, इसके अलावा इसमें हमने एक पेपर उत्तराखंड राज्य प्रशासन है, और अंतिम जो इसमें हम प्रश्न पत्र पाँचवा पढ़ाते हैं वो है आपका प्रशासनिक चिंतक, जिसको हम स्नातक स्तर पर पढ़ाते हैं और परास्नातक स्तर में उसे हम पढ़ाते हैं। और इसमें थोड़ा बहुत जो पाठ्यक्रम है उन पाठ्यक्रमों में थोड़ा सा बढ़ा के, थोड़ा सा उसमें अपग्रेडेशन करके हम इसको परास्नातक स्तर पर पढ़ाते हैं। अगले सत्र में जब हम आपसे मिलेंगे, अगले व्याख्यान में जब हम आपसे मिलेंगे, उस वक्त सबसे बड़ी पहली जो हमारी जिज्ञासा होगी वो होगी आखिर प्रशासन है क्या। अगर प्रशासन को हम समझ लें तो फिर लोक प्रशासन क्या है, फिर लोक प्रशासन को हम समझेंगे तो हम उसके बाद बात करेंगे कि लोक प्रशासन में समाज कल्याण प्रशासन या वेलफेयर स्टेट कहाँ पे आता है, इसके संबंध में हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।